हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, जिसमें हम जो सिख समुदाय है, सिख पंथ है, उससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं या जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं, सारे कुछ डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो का नोटिफिकेशन अगर फिर भी नहीं मिलता है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सारे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन और PDF जो है आपको मिल जाएगी। ठीक है, और वीडियो शुरू करने से पहले मुझे आपसे कुछ डिस्कस करना था। परसों जो है एक वीडियो अपलोड की थी मैंने, that was of परियोजनाएं जो इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में, online study point two point O पर। ठीक है, तो कुछ लोगों ने वहाँ पर कमेंट किया है इंदिरा गांधी कैनाल को लेकर। मैंने वहाँ पर कैनाल डिस्कस नहीं किया है, मैंने इंदिरा सागर डैम डिस्कस किया है। ठीक है, ऑब्वियसली जब हम परियोजना के बारे में बात कर रहे हैं तो मैंने वहाँ पर डैम बताया है कि जो इंदिरा सागर डैम है वो एमपी में है। ठीक है, आप लोगों को नेगेटिव कमेंट्स करना है that is up to you, but teacher आपके लिए मेहनत करता है तो आप इस तरीके से अगर कमेंट करते हैं तो उनका मोरल थोड़ा सा डाउन हो जाता है। हम लोग कोशिश करते हैं कि प्रोबेबली सारी करेक्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचे और जो भी आपके एग्ज़ाम्स हैं ऑब्वियसली आप उसमें सक्सेसफुल हों, बट लेकिन आप लोगों की भी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है टीचर के साथ कोऑपरेट करने की। ओके, सो हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसा कि सब लोगों ने मुझसे कहा था कि मैम पहले डिटेल बताइए फिर क्वेश्चन, तो हम वैसे ही इस सीरीज़ को रखने वाले हैं। तो सिखों के जो गुरु हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और वहीं से जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सिखों के जो पहले गुरु हैं कौन थे? गुरु नानक देव थे और इन्होंने ही सिख धर्म की जो है स्थापना की थी। ठीक है, और इनका जो जन्म है पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर में तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था। इन्होंने लंगर की शुरुआत की, जो फ्री हम बात करें भोजन जो कराया जाता था लोगों को, या अभी भी कराया जाता है, आप लोगों को ऑब्वियसली पता होगा, संगत यानी कि धर्मशाला। और करतारपुर में पंद्रह सौ अड़तीस को इनकी मृत्यु हो गई थी। सेकंड जो है गुरु अंगद देव सिखों के दूसरे गुरु थे। ठीक है, गुरु नानक देव ने अपने पुत्रों को नहीं बनाया वो अपना उत्तराधिकारी, बल्कि इनको बनाया। और इनसे इम्पोर्टेंट आपको याद क्या रखना है कि जो पंजाबी लिपि है that is Gurmukhi, उसके जन्मदाता जो हैं कौन है? गुरु अंगद देव हैं। ठीक है, इतना हमें जो है याद रखना है। और इनका जो प्रारंभिक नेम था that was Lehna. Third जो है गुरु अमरदास हैं। ठीक है, गुरु अमरदास जो है सिखों के तीसरे गुरु हुए और इन्होंने क्या किया, जाति प्रथा, ऊंच नीच, कन्या हत्या, सती प्रथा जैसी कुरीतियाँ जो थी उनको समाप्त करने में बहुत अच्छा इन्होंने योगदान दिया था।
चौथे जो हैं गुरु रामदास हैं, ये इम्पॉर्टेंट क्यों हैं? क्योंकि जो अमृतसर नामक सिटी जो है, अमृतसर जो शहर जो है, इन्हीं के द्वारा बसाया गया था, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। पांचवे जो हैं अर्जुन देव, उन्होंने हरमंदर साहिब जो गोल्डन टेम्पल है उसका निर्माण करवाया था। लेकिन जो अमृतसर सिटी है, ठीक है ना, वो किसने? तो गुरु रामदास ने, ये आप याद रखिएगा इनसे, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, इनका जन्म लाहौर में हुआ था और अमृत सरोवर नामक एक नगर, इन्होंने क्या किया, वहाँ पर एक सरोवर, एक जलाशय खुदवाया, जिसको आज हम किस नाम से जाते हैं, जानते हैं, अमृतसर के नाम से जानते हैं। पांचवे जो हैं गुरु अर्जुन देव, जो कि क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो अमृत सरोवर था, जो जलाशय था, उसके बीच में हरमंदर साहिब स्वर्ण मंदिर का निर्माण इन्होंने करवाया और उसकी नींव पूछी जाती है जो कि सूफी संत मियाँ मीर के हाथों से रखवाई गई थी, ठीक है। और जो आदि ग्रंथ है, इन्हों जो सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ जो हैं, उनकी रचना भी इन्हीं के द्वारा की गई थी, जिसमें गुरु नानक की प्रेरणाप्रद प्रार्थनाएं और गीत संकलित हैं और जिनको आदि ग्रंथ को, गुरु ग्रंथ साहिब को आज सिखों का अंतिम गुरु जो है माना जाता है, ठीक है। गुरु ग्रंथ साहिब की रचना तो इन्होंने की थी, लेकिन जो उसका आज का जो स्वरूप है, ठीक है ना, उसको उस वो किसने दिया था, तो ये किया गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा, जो आखिरी थे, ठीक है। गुरु हरगोविंद सिंह ये छठवें गुरु थे, ठीक है ना, जो पुत्र थे गुरु अर्जुन देव के, और इन्होंने क्या किया, सिखों को अस्त्र शस्त्र का प्रशिक्षण करवाया, ठीक है ना। सिखों का जो सैन्य संगठन था उसको, उसका रूप इन्होंने ही दिया। सिक्स्थ, सिक्स्थ हो गए, सेवन्थ और एट्थ, इनके बस अब नाम याद रखिए, गुरु हर राय, ठीक है, और एट्थ जो है गुरु हरकिशन साहिब। नाइन्थ इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो तेग बहादुर थे ये इंपॉर्टेंट क्यों हैं, देखिए क्या होता है, जो औरंगज़ेब थे वो इन्हें बुलाते हैं और इनसे बोलते हैं कि आप इस्लाम अपना लीजिए, लेकिन ये क्या करते हैं, मना कर देते हैं कि नहीं ऐसा तो नहीं होगा, और जो है इनकी हत्या औरंगज़ेब के द्वारा करवा दी जाती है। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कौन से गुरु थे जिनकी हत्या औरंगज़ेब के द्वारा करवाई गई थी, तो कौन थे गुरु तेग बहादुर, ठीक है। लास्ट जो है ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है, टेंथ गुरु गोविंद सिंह, सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु, ठीक है। और हम अगर बात करें कि इनके बाद क्या हुआ, गुरु प्रथा को समाप्त कर दिया गया और गुरु ग्रंथ साहिब को ही एकमात्र गुरु मान लिया गया, ठीक है ना। ये मेनली याद रखने वाली बात है। इसके बाद ये स्वयं को सच्चा पातशाह बोला करते थे, ठीक है। और हम बात करें इनकी जो है हत्या कर दी गई थी 1708 में नांदेड़ नामक जगह पर गुल खां नामक पठान के द्वारा इनकी हत्या कर दी गई थी, ठीक है। और गुरु गोविंद सिंह के बाद सिखों के जो धार्मिक ग्रंथ है आदि ग्रंथ को उनका वास्तविक रूप, मतलब जो वर्तमान का जो रूप है वो दिया गया, जिसको अब गुरुवाणी बोला जाता है, और सिख संप्रदाय के गुरु के रूप में यही काम करेगा, ऐसा इनके द्वारा बोला गया था। अब हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे।
तो सिख पंथ की स्थापना किसने की? गुरु नानक देव ने, जो कि हम देख चुके हैं ऑलरेडी, सारा कुछ हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। सिख पंथ की स्थापना जो प्रथम गुरु थे सिखों के, गुरु नानक देव, इनके द्वारा की गई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? तो गुरु नानक का जन्म जो हुआ था 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को तलवंडी नामक स्थान पर। गुरु नानक का जन्म स्थान कौन सा था? तो that was Talwandi. गुरु का लंगर नामक निःशुल्क सहभागी भोजनालय किस सिख गुरु ने स्थापित किया था? तो किसने किया था? ये भी गुरु नानक देव के द्वारा। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी? तो ये किसने लिखी गुरु नानक देव की जीवनी? तो ये लिखी थी गुरु अंगद देव ने, ठीक है, जो कि सिखों के दूसरे गुरु थे, ठीक है। गुरु अंगद देव जो थे सिखों के दूसरे गुरु थे, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। और इन्होंने ही जो लिपि थी, ठीक है ना, जो लिपि थी हमने अभी बात की थी इसके बारे में, और इनका जो नाम है, प्रारंभिक नाम क्या था? लहना था, और गुरुमुखी लिपि जो है वो इन्होंने ही आरंभ की थी। सिखों के प्रथम गुरु नानक किस मुगल बादशाह के समकालीन थे? तो ये बाबर और हुमायूं के समकालीन थे। सिख संप्रदाय का निर्माण किस काल में हुआ? तो सिख संप्रदाय का निर्माण जो है किसके काल में होगा? अभी जस्ट हमने देखा मुगल काल, क्योंकि बाबर और हुमायूं का टाइम चल रहा था। गुरु नानक की मृत्यु पंद्रह सौ उनतीस सॉरी उनतालीस में कहाँ हुई? तो आप पंद्रह सौ अड़तीस उनतालीस दोनों ही याद रख सकते हैं। इनकी मृत्यु हुई कहाँ पर? करतारपुर में, ठीक है ना, fifteen thirty eight thirty nine. Dates थोड़ी सी आपको हर जगह एक्यूरेट नहीं मिलेंगी। गुरु नानक के उत्तराधिकारी कौन थे? तो दूसरे गुरु कौन थे? गुरु अंगद। गुरु अंगद का प्रारंभिक नाम, जो कि मैंने आपको बहुत बार बता दिया, क्या था? लहना। किस सिख गुरु ने गुरु नानक द्वारा स्थापित लंगर व्यवस्था को स्थायी बना दिया? तो हमने देखा था कि जो लंगर व्यवस्था और संगत व्यवस्था थी गुरु नानक देव के द्वारा शुरू करवाई गई थी, इसके बाद जो गुरु अंगद देव थे इन्होंने लंगर की व्यवस्था को जो है स्थायी बना दिया था। निम्न में से किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि आरंभ की थी? तो किसके द्वारा की गई थी? गुरु अंगद के द्वारा ही ये आरंभ की गई थी, जैसा कि मैंने बता दिया है। सिखों के तीसरे गुरु जो थे, तो सिखों के तीसरे गुरु कौन थे? सारा हम डिस्कस कर चुके हैं। सिखों के तीसरे गुरु थे गुरु अमरदास, ठीक है। किस सिख गुरु ने 22 गद्दियों की स्थापना की और प्रत्येक पर एक महंत की नियुक्ति की? तो ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था गुरु अमरदास के द्वारा, ठीक है। पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किसने किया था? तो ये किसके द्वारा किया गया था? गुरु रामदास के द्वारा। हम देख चुके हैं ऑलरेडी सारा कुछ। किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा पातशाह कहा? तो गुरु गोविंद सिंह ने। किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता की? ठीक है ना, धन और आशीर्वाद से की। उसके बाद उनके जो पुत्र थे जहांगीर, उन्होंने इनकी मृत्यु करवा दी थी, हत्या करवा दी थी। कौन से थे? गुरु अर्जुन देव।
सिख गुरु आ, किस सिख गुरु ने प्रत्येक सिख से दशांश धार्मिक कर वसूल करना आरंभ किया एवं साधु वेश त्याग कर राजस्वी वस्त्र पहनना आरंभ किया? तो ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था गुरु अर्जुन देव के टाइम पर। किस सिख गुरु ने बाकला दा, जो कौन से सिख गुरु थे जिनको बाकला दा बाबा भी कहा जाता था, ठीक है, एक टाइटल अज्यूम किया था उन्होंने, तो ये कौन थे? तेग बहादुर, जिनकी हत्या औरंगजेब ने करवा दी थी क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु की हत्या औरंगजेब ने करवाई थी? किसने करवाई थी? गुरु किस आ, कौन से गुरु की? गुरु तेग बहादुर की, ठीक है। सिखों के अंतिम गुरु तो कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु की मृत्यु चेचक के कारण हुई थी? तो ठीक है, कौन से थे? गुरु हरकिशन जो थे उनकी मृत्यु जो हुई थी चेचक के कारण हुई थी। निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु हरकिशन के उत्तराधिकारी हुए थे? कौन से हुए? तेग बहादुर, क्योंकि हरकिशन जो थे वो एट्थ थे और नाइन्थ कौन से हैं? गुरु तेग बहादुर। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो हुआ था पटना में हुआ था, ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। गुरु गोविंद सिंह की महानता निहित है इसमें की, तो उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया, ठीक है ना, वह सिख राज्य के संस्थापक थे। नहीं, ये तो किसने की थी? गुरु नानक देव ने की थी। सिखों को शांतिप्रिय बनाया उन्होंने, औरंगजेब को पराजित किया, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ था। बट उन्होंने, हम बात करें, देखिए जो सैन्य व्यवस्था थी शुरुआत तो कहाँ से हो गई थी? गुरु हरगोविंद के समय से, ठीक है। लेकिन एक प्रॉपर जो होता है ना, प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन करना किसी भी चीज़ का, तो जो प्रॉपर सैनिक व्यवस्था थी उसका गठन गुरु गोविंद सिंह की महानता में निहित है। सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणत करना आरंभ किया था, ठीक है, तो किसने किया ये? गुरु गोविंद सिंह ने। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दिलवा दिया था? तो कौन से थे? गुरु अर्जुन देव। अकाल तख्त का निर्माण किसने करवाया था? तो अकाल तख्त मैंने आपको बताया था गुरु हरगोविंद सिंह के द्वारा, ठीक है, गुरु हरगोविंद सिंह के द्वारा अकाल तख्त का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, किस सिख गुरु ने धर्म की रक्षार्थ सिखों को सैनिक बनाने का कार्य प्रारंभ किया? ठीक है, तो कहाँ से प्रारंभ हुआ था? हरगोविंद सिंह के समय पर ही हुआ था, लेकिन हम कहें एट द पीक किसके टाइम पे पहुंचा था? तो ये गुरु गोविंद सिंह के टाइम पर। आदि ग्रंथ अथवा गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन निम्नांकित में से किसने किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? गुरु अर्जुन देव के द्वारा। और जो वर्तमान स्वरूप है वो किसने तैयार किया था? तो गुरु गोविंद सिंह ने। सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ की रचना की है। इस ग्रंथ में उन्होंने किस सिख गुरु के प्रेरणाप्रद प्रार्थनाएं और गीत संकलित किए हैं? ठीक है, तो किसके किए हैं? जो सबसे पहले थे गुरु नानक देव, उन्हीं के।
किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा पातशाह कहा? तो ये मैंने आपको बताया था किसने कहा था, ये चीज़ बोली गई थी किसके द्वारा, तो ये बोला गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की? तो खालसा पंथ की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। खालसा पंथ की शुरुआत हम कहें 1699 में वैसाखी के दिन की गई थी। किस वर्ष वैशाखी के दिन 13 अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी थी? तो 1699 में। सिखों की सैन्य संप्रदाय खालसा का प्रवर्तन किसने किया? ठीक है ना, तो अब आपको क्लियर हो गया कि खालसा क्या है। तो जो सैन्य संप्रदाय था तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो कौन से सिख गुरु थे जिनके द्वारा ये रचना की गई थी? तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं गुरु गोविंद सिंह की रचनाएं हैं, तो कौन कौन सी जो हैं गुरु गोविंद सिंह की रचनाएं हैं? तो दशम ग्रंथ, चंडी चरित्र, विचित्र नाटक और जफरनामा चारों ही इनकी रचनाएं हैं। किस सिख गुरु के नेतृत्व में सिख राजनीतिक व सैनिक शक्ति के रूप में संगठित हुए थे? तो कौन थे वह? गुरु गोविंद सिंह। किसने गुरु की गद्दी की प्रथा समाप्त कर गुरुवाणी को ही गुरु का स्थान दिया? तो अंतिम जो कौन थे, कौन से? गुरु गोविंद सिंह। दसवें पातशाह नामक ग्रंथ का संकलन किस सिख गुरु ने किया था? तो किसने किया था? अभी हम देख चुके हैं ये भी ऑलरेडी किसके द्वारा किया गया था? गुरु गोविंद सिंह के द्वारा ही किया गया था, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह की हत्या की थी तो मैंने आपको बताया था गुल खां नामक एक पठान था जिसके द्वारा गुरु गोविंद सिंह की हत्या 1708 में कर दी गई थी। निम्नलिखित में से सिख गुरुओं का सही कलानुक्रम जो है वो हमें बताना है, कलाक्रम जो है वो बताना है। तो देखिए अमरदास जो थे तीसरे थे, रामदास चौथे थे, अर्जुन दास जो सॉरी अर्जुन देव जो थे वह पांचवे थे और तेग बहादुर जो है नौवे थे। कहीं पर भी ये प्रॉपर ऑर्डर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहीं पर है, ठीक है। यहाँ अगर हम कहें गुरु नानक पहले थे, अंगद देव दूसरे थे, लेकिन यहाँ पर ये पांचवा आ जाता है, ठीक है। और फिर पांचवे के बाद वापस से ये कहाँ पर चले जाते हैं, तीसरे पर चले जाते हैं, इसलिए जो फोर्थ वाला ऑप्शन होगा करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है, ठीक है ना। तो कौन सा जो है, तो गुरु अर्जुन देव जो थे उन्हीं के द्वारा आदि ग्रंथ की रचना की गई थी। फिर इसके बाद जो वर्तमान स्वरूप जो है उसका आदि ग्रंथ का मतलब गुरु ग्रंथ साहिब का, तो उसका संकलन किसने किया था? तो गुरु गोविंद सिंह ने। गुरु गोविंद सिंह के पुत्र फतेह सिंह एवं जोरावर सिंह को किस मुगल फौजदार ने दीवार में चुनवा दिया था? तो कौन थे ये? वजीर खां जो मुगल फौजदार थे उनके द्वारा गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों को दीवार में चुनवा दिया गया था। किसकी समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिख द्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? तो गुरु गोविंद सिंह की जो हत्या है वहीं की गई थी गुल खां के द्वारा, इसलिए इसको पवित्र माना जाता है। गुरु गोविंद सिंह की हत्या 1708 में नांदेड़ में हुई थी।
दशम पातशाह नामक ग्रंथ में किस सिख गुरु के विचारों को संकलित किया गया है? तो ठीक है, तो कौन से सिख गुरु होंगे? तो ये थे आपके गुरु गोविंद सिंह, क्योंकि उन्हीं के द्वारा इसकी रचना की गई थी। सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह के संबंध में क्या सही है? तो इनके संबंध में बताना है, इनमें से कौन से ऑप्शन सही हैं। उन्होंने बचपन में नौ वर्ष, बचपन के जो नौ वर्ष थे पटना में बिताए, क्योंकि इनका जन्म वहीं हुआ था। मखोवल आनंदपुर में उन्हें गुरु निर्वाचित किया गया, बिल्कुल सही है। उन्होंने सोलह सौ निन्यानवे में खालसा का आदेश जारी किया, जो कि मैंने आपको बताया था। उन्होंने पाहुल प्रथा यानी कि जाति बंधन तोड़ने के लिए एक ही कटोरे में सामूहिक अमृत पान एवं प्रसाद ग्रहण करने की प्रथा का आरंभ भी किया था। ठीक है, ये दोनों चीज़ें मैंने आपको नहीं बताई थी, इसलिए ये ऑप्शन में डाल दी है मैंने, तो ये चारों ही ऑप्शन जो हैं करेक्ट हैं, इसलिए डी वाला हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। ठीक है, मैंने कोशिश की है कि फिर भी मुझे लगता है कि इसका सेकंड पार्ट भी लाना पड़ेगा, कुछ पोर्शन अभी छूट गया है, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप सिंपली पूछिए, अगर मुझे लगता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बिल्कुल क्लैरिफाई करूँगी। Okay, thank you.